नमस्कार ATOZDISHES Usha korjani में आप सबका स्वागत है। आज इस वीडियो में मैं आपके साथ शेयर करने जा रही हूँ आटे के लड्डू। अब ये जो आटे के लड्डू है इसे आप बनाकर पंद्रह दिन तक रख सकते हैं। ये इतने टेस्टी, इतने हेल्दी और इतने मज़ेदार होते हैं ना, खाना खाने के बाद ना हमारा मीठा खाने का मन तो करता ही है, तब आप ये बना सकते हैं। बहुत ही आसानी से बन जाते हैं। और अभी देखिए गणपति जी आ रहे हैं, कोई भी ख़ास मौके पर आप इसे बनाइए। उसके लिए दो कप गेहूँ का आटा और एक कप इसके अंदर आपको सूजी डाल देनी है। सूजी बारीक वाली हो, मोटी वाली हो, जो आप डालना चाहे वो डाल सकते हैं। और दो चम्मच इसके अंदर हम घी डाल देंगे और सूजी और आटे के अंदर घी को हम अच्छे से मिला लेंगे। अब ये जो आटा है ना लड्डू के लिए दो तरीके से गूंदा जाता है, एक तो दूध के साथ या तो फिर पानी के साथ। मैंने यहाँ पर दूध का इस्तेमाल किया है। यहाँ पर मैंने ले लिया है एक से दो कप जितना दूध, थोड़ा-थोड़ा कर कर हमें डालना है और ये लड्डू के लिए हमें सख्त आटा गूंदना है। तो देखो जो ये दूध है ना, इसे मैंने उबाल कर बाहर रख कर ठंडा कर लिया था। ऐसा वाला दूध लेना और पानी तो नॉर्मल मटके का जो आता है वो भी आप ले सकते हैं। इसके लिए जितना हो सके सख्त आटा गूंदना, सख्त आटा गूंदोगे तो ही इसके मुठिया बना पाओगे। तो देखो आटा गूंद लिया है, अब हाथों में ये थोड़ा सा आटा लेना है और अपनी उंगलियों के निशान करने हैं। अगर आपने नरम आटा गूंदा तो ये उंगलियों के निशान नहीं होंगे, इसीलिए सख्त आटा गूंदे और इस तरह से मुठिया बना ले। ज़्यादा बड़े मत बनाना, मीडियम साइज़ के बनाना। अब इसे हमें फ्राई करना है यानी कि तलना है, तो मैंने तेल गर्म करने रख दिया है। जब ये तेल अच्छा गर्म हो जाए तो इसके अंदर हम बारी-बारी करते हुए ये मुठिया डाल देंगे और मुठिया डालने के बाद एकदम ये ऊपर से सुनहरे हो जाए, ऊपर से एकदम कुरकुरे हो जाए, अंदर से पक जाए, तब तक इसे हमें फ्राई करना है यानी कि तलना है। ये लड्डू बनाना बहुत ही आसान है और इतने खाने में मज़ेदार लगते हैं ना। यहाँ पर आप देख सकते हैं मैं इसे अच्छे से तलती जा रही हूँ, अच्छे से फ्राई करती जा रही हूँ। ऊपर का इसका रंग भी बदल चुका है, बस एकदम ऊपर से सुनहरे हो जाए तब तक इसे करना। ज़्यादा अगर बड़े मुठिया बनाओगे तो अंदर से ये कच्चे रह सकते हैं, इसलिए छोटे-छोटे ही बनाना। मुठिया बनकर तैयार है तो इसे एक बर्तन में निकाल लेंगे। अब ये काफ़ी ज़्यादा गर्म है तो इसे हम बाहर रखकर ठंडा होने देंगे। जब आपको लगे आप इसे छू पा रहे हैं, ठंडे हो गए, तो बस इसके आपको इस तरह से टुकड़े कर लेने हैं। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने ये सारे मुठिया के टुकड़े कर लिए। अब इन टुकड़ों को आपको डाल देना है एक मिक्सर जार के अंदर। यहाँ पर देखिए इस तरह से मिक्सर जार के अंदर डाल देना है और बस इसे आपको ढककर पीस लेना है। पीसते समय कुछ ना डाले, बस मुठिया को ही आपको पीस लेना है। तो यहाँ पर देखिए एक पाउडर की तरह आ गया हमारे पास। अब इसे वही बर्तन में हम निकाल लेंगे। इसके अंदर मैं डाल रही हूँ चौथाई चम्मच इलायची का पाउडर, इसी के साथ एक चम्मच नारियल का बुरादा। अगर आप लोग नहीं डालना चाहते तो मत डालें, मैंने डाला है। इसी के साथ काजू, बादाम और किशमिश, ये मैंने काजू और बादाम दस से बारह, दस से बारह काट कर डाले और किशमिश तीन से चार चम्मच जितनी डाली है। और साथ ही साथ ये मैंने चीनी ले ली थी दो कप, जिसे मिक्सर में डालकर पीस लिया था। तो दो कप पीसी हुई चीनी यानी कि पाउडर शुगर डाल दे और सभी चीज़ों को अच्छे से मिलाएँ। चीनी आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं और ड्राई फ्रूट की भी मात्रा आप अपने हिसाब से कम ज़्यादा कर सकते हैं। अब यहाँ पर मैंने ले लिया है घी।
ये मैंने लिया है तकरीबन आधा कप जितना और इसे हम गर्म कर लेंगे। जब घी अच्छे से गर्म हो जाएगा तो गरम गरम घी हम इसके अंदर डालेंगे और हाथों की मदद से इसे अच्छे से मिलाते जाएँगे। घी ध्यान रखें, हमेशा गर्म कर कर ही डालें ताकि लड्डू बांधने में आसानी हो। तो यहाँ पर आप देख सकते हैं मैंने अच्छे से मिला लिया है। अब चलिए बनाते हैं लड्डू। तो आपको ये थोड़ा सा हाथों में मिश्रण लेना है और दोनों हाथों की मदद से लड्डू बनाने हैं। अब लड्डू की साइज़ आपके ऊपर है, आप कितने बड़े या छोटे बनाते हैं। मैंने मीडियम साइज़ के बनाए हैं, आप देखिए कितने बढ़िया लग रहे हैं। और लड्डू बांधने में भी कोई तकलीफ़ नहीं होगी, बस गरम गरम घी डालना और जितनी जितनी क्वांटिटी बताई उस हिसाब से करना। तो बनकर तैयार ये बढ़िया से लड्डू। अभी इसे मज़े से आप खाइए, इतने हेल्दी इतने टेस्टी है ना, बच्चों को दीजिए, आप खाइए इसे डब्बे में भरकर आप पंद्रह दिन तक रख सकते हैं। तो मुझे ज़रूर ट्राई करना, हेल्दी है, टेस्टी है। और हाँ, यहाँ तक आए ना तो चैनल को सब्सक्राइब करना बिल्कुल ना भूलें। आज के लिए बस इतना ही। Thank you for watching.